नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूँ सामने Quantum Mechanics से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 47, ठीक है। जैसे कि मैंने पिछले लेक्चर में बोला था कि आज से हम क्या करेंगे, Question and answer करेंगे, किस किस पर बेस्ड, जो अभी तक हमने थ्योरी पढ़ी Quantum Mechanics की उस पर बेस्ड। और हम अपना क्या करेंगे, खुद का निरीक्षण भी करेंगे या फिर खुद की परीक्षा भी लेंगे कि हमें Quantum Mechanics में जो अभी तक थ्योरी पढ़ी वो हमें समझ में आई या नहीं आई। और वो कैसे पता चलेगा, या हम अपनी परीक्षा हम कैसे लेंगे, Question answer करके यानी क्वेश्चन करके, ठीक है। अगर हमसे क्वेश्चन हो रहे हैं तो इसका मतलब हमने थ्योरी पढ़ी है वो हमें क्या हो गई है, थोड़ा बहुत आ रही है। और अगर हमसे क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं तो हमें थ्योरी दोबारा से पढ़ने की क्या है, ज़रूरत है, ठीक है। तो एक्चुअल में जब भी हम एक मैं पहले ब्रीफ दे दूँ थोड़ा बहुत, या पहले बता दूँ कि अगर आपको Quantum Mechanics के कोई भी क्वेश्चन करना है तो आपका मैथमेटिक्स पार्ट क्या होना चाहिए, मैथमेटिकल पार्ट क्या होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए। आपको डिफ्रेंशिएशन करना, इंटीग्रेशन करना ये आना चाहिए अच्छे तरीके से, ठीक है। तो I hope मैं ये अज्यूम करके चलता हूँ कि आपको इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन बहुत अच्छे तरीके से आते हैं। तो एक एक करके क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन मेरे कंप्यूटर स्क्रीन में है तो मैं वहाँ से क्वेश्चन पढ़ूंगा और यहाँ पर लिखूंगा, क्योंकि मेरे पास pdf फॉर्मेट में किताब है, ठीक है। तो इसलिए मैं ऐसे हाथ में नहीं रख सकता किताब, तो जो मेरा मेरा pdf है वो मेरे कंप्यूटर में खुला हुआ है, मेरे ठीक सामने ऐसे रखा हुआ है। मैं वहाँ से क्वेश्चन पढ़ूंगा, यहाँ पर लिखूंगा, फिर हम क्या करेंगे, उस क्वेश्चन का answer देंगे, ठीक है। तो ऐसे सही रहेगा ना, तो ओके। तो देखो सबसे पहले क्या कर रहा हूँ मैं, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं ताकि आसानी हो जाए हमें क्वेश्चन करने में, ठीक है। देखो क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन बोल रहा है कैलकुलेट, आ, देखो लिखते हैं कैलकुलेट, कैलकुलेट नंबर एक, क्या बोल रहा है, expectation value of x, number B expectation value of p, number C है expectation value of x square और डी है expectation value of p square, ठीक है। ये हमें कैलकुलेट करना है किसके लिए, for a particle in one dimensional potential well, for a particle, for a particle in one dimensional, one dimensional potential well, ठीक है। एक वन डायमेंशनल पोटेंशियल वेल है, डिफाइन एज, डिफाइन एज या फिर एज शोन इन फिगर, ठीक है। जो ऐसी दे, दे रखी है, कैसी दे रखी है, ऐसी दे रखी है। देखो ऐसी पोटेंशियल वेल है हमारे पास, इस तरीके छोटी सी बनाते हैं, ओके, आप बड़ी बना लेना, ओके। ये क्या है, इनफाइनाइट पोटेंशियल, इनफाइनाइट पोटेंशियल, और यहाँ पर क्या है, x equal to minus A है, और यहाँ क्या है, x equal to ए है। तो इस तरीके क्या है मेरे पास एक इनफाइनाइट पोटेंशियल वेल है, और कैसी है, सिमेट्रिक देखने को मिल रहा है। कैसी वेल है ये, सिमेट्रिक पोटेंशियल वेल है। तो उसके लिए मुझे क्या करना है, expectation value of x, expectation value of p, p क्या है, मोमेंटम है, x क्या है, पोजीशन है, x, एक्स स्क्वायर क्या है, पोजीशन का स्क्वायर है, पी स्क्वायर क्या है मेरे पास यहाँ पर, पोजीशन का स्क्वायर है। ये क्या है, क्वेश्चन नंबर वन है, ठीक है, क्वेश्चन वन। अब देखो, अब, अब हमने ये पढ़ा था कि जब भी कोई पार्टिकल किसी एक सिमेट्रिक इनफाइनाइट वेल पोटेंशियल के अंदर होता है तो उसके मोशन को या फिर उस पार्टिकल को किससे रिप्रेजेंट करते हैं हम, एक वेव फंक्शन, वेव फंक्शन से रिप्रेजेंट करते हैं। और यहाँ पर वेव फंक्शन दो क्लास में आए थे, कौन-कौन से आए थे, साई ऑफ एक्स आया था, इसकी दो वैल्यू आई थी। एक तो क्या आया था one by under root of A, A क्या है यहाँ पर, ये जो यहाँ पर ए लिखा हुआ है, one, one by under root of A cos n pi x upon two A, क्या था, n pi x upon two A था ना, एक बार मैं चेक कर लूँ, देखो के इक्वल टू क्या था, एन पाई था, यहाँ एन अपॉन टू पाई, ठीक है, और के इज इक्वल टू सही है, ओके। तो क्या था देखो, one by one upon under root of A cos n pi x upon two A, और ये किसके लिए था, व्हेन एन की वैल्यू क्या है मेरे पास, ऑड है, यानी वन थ्री फाइव कुछ ऐसे है, ठीक है। और दूसरी जो वेव फंक्शन निकल के आया था वो क्या था, one upon A sine n pi x upon two A था। और ये चीज़ कब था, जब एन की वैल्यू कितनी है, दो चार छः एंड सो ऑन ऐसी है। जब कंडीशन, जब एन की वैल्यू क्या है, ऑड है, तब वेव फंक्शन ये है, और जब एन की वैल्यू क्या है, इवन है, तब वेव फंक्शन ये है, ठीक है। तो मुझे किसी एक वेव फंक्शन को ले लूँ, मैं कौन सा ले लेता हूँ, ऑड वाला ले लेता हूँ। लेट अस सी, या फिर let us do this question for odd value of n. Let us see, let us see for odd n, किसके लिए देखते हैं, ऑड एन के लिए देखते हैं। ऑड एन कहने का मतलब क्या हुआ, n equal to one three five and so on, ठीक है। क्वेश्चन में लिखा है, लिखा हुआ आएगा कि आपको ऑड एन के लिए देखना है या फिर इवन एन के लिए देखना है। और आई थिंक आप ये पाओगे कि इनकी जो वैल्यू निकालोगे आप, इसके लिए और इसके लिए क्या आएंगी, एक ही जैसी आएंगी। तो मैं इनमें से किसी एक के लिए ले लेता हूँ। किसके लिए लेते हैं हम यहाँ पर, ऑड एन के लिए लेते हैं, ठीक है। तो आप इसको इवन एन से भी करके देखना, तो आई होप आंसर आपका क्या आना चाहिए, सेम आना चाहिए, ठीक है। आई थिंक आंसर सेम आएगा, ठीक है। अलग, अगर अलग आएगा तो हम फिर देखेंगे कि अलग क्यों आ रहा है। तो ये आपका काम है इससे निकालना, यानी साइन वाले से आप निकालोगे, मैं किससे निकालूंगा, इस कॉस वाले से निकाल लूंगा, ठीक है। ओके नाउ यानी एन क्या है मेरे पास यहाँ पर ऑड है, ये ध्यान देना है, ये भी आगे यूज होगा कि यहाँ पर एन की वैल्यू क्या है, ऑड है, कहने का मतलब कितना है, one three five and so on, S इस तरीके से है। नाउ अब एक काम करते हैं, तो हमारे पास अब wave function psi of x is equal to क्या हो जाएगा, one by under root of A, और ये क्या आ जाएगा देखो cos n pi x upon कितना आ गया, टू ए आ गया। और यहाँ पर जो एन है मेरा वो क्या है, one three five seven and so on, इस तरीके से है, ठीक है। ना सबसे पहला काम क्या है हमारा, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स निकालना है। तो ए पार्ट क्या हो जाएगा इसका, क्या, find expectation value of x. देखो हमने एक चीज पढ़ी हुई थी कि expectation value of any physical quantity A या फिर एनी फिजिकल वेरिएबल ए क्या होता है मेरे पास, इंटीग्रेशन साई स्टार और इसके करस्पॉन्डिंग ऑपरेटर, तो A operator psi into D cube R, ऐसा कुछ होता था, ठीक है, ऐसा पढ़ा था। और यहाँ लिमिट क्या हो जाएगी, ऑल स्पेस, या फिर लिमिट क्या हो जाएगी, हाँ ऑल स्पेस।
ओके, कुछ इस तरीके से पढ़ा था हमने, ओके, कि expectation value of A equal to this thing. Now अब देखो, और यहाँ पर साई क्या होना चाहिए, साई मस्ट बी नॉर्मलाइज। जो साई है वो क्या है मेरा, नॉर्मलाइज है, और इन दिस पर्टिकुलर केस जो मेरा नॉर्मलाइज आइगन फंक्शन होता है वो यही होता है, ठीक है। और जो नॉन नॉर्मलाइज होता है बिना, बिना नॉर्मलाइज किए हुए, यहाँ पर हम सिर्फ कैपिटल ए लिखते थे, और जो नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट है वो कितना है मेरे पास यहाँ पर, A by under root of A है, sorry one by under root of A है। क्लियर होगी बात। तो ये क्या है, नॉर्मलाइज वेव फंक्शन है। कभी-कभी क्वेश्चन में आपको वेव फंक्शन बिना नॉर्मलाइज हुए दे देगा, तो सबसे पहले आप क्या, क्या करना पड़ेगा, आपको इस वेव फंक्शन को नॉर्मलाइज करना पड़ेगा। नॉर्मलाइज कैसे करोगे, नॉर्मलाइजेशन की कंडीशन लगा के, ठीक है। अभी तो हमारे पास केस क्या है, सॉल्व, सॉल्व है, यानी आपको इसको नॉर्मलाइज करके, इस वेव फंक्शन को नॉर्मलाइज करके हमारे पास है। अगर ये नॉर्मलाइज करके ना होता, अगर यहाँ पर कुछ कांस्टेंट ए होता, तो सबसे पहले आप क्या करते, इस कांस्टेंट ए की वैल्यू निकालते, यानी क्या निकालते, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट निकालते। और नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट कहाँ से आता, कंडीशन ऑफ नॉर्मलाइजेशन से आता। फिलहाल अभी हमारे पास सिचुएशन क्या है, सॉल्व है, तो यानी यहाँ पर इसका नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट कितना आता है, one by under root of A आता है, ये हमें पता होता है, ठीक है। जब हमने पिछले लेक्चर में ये, ये चीज़ें मैंने सॉल्व कर रखी है नॉर्मलाइज, नॉर्मलाइज करके, तो वहाँ से हम जानते हैं कि ये ऐसे होता है। नाउ अब इस डेफिनेशन से इसको कंपेयर कराएंगे तो यहाँ से एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स ये निकालना है, तो यहाँ से expectation value of x equal to क्या हो जाएगा, देखो इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन नाउ क्या आएगा, साई स्टार। साई स्टार कहने का मतलब इसका कॉम्प्लेक्स कंजुगेट ना। अब देखो ये पूरा क्या है, इसमें क्या कोई आयोटा का टर्म आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो ये क्या है, रियल है पूरा, तो रियल है तो ये इसका कॉम्प्लेक्स कंजुगेट क्या होगा, ये खुद ही होगा, यानी क्या आ जाएगा ये one by under root of A, और यहाँ क्या आ जाएगा cos n pi x upon कितना आ गया, टू ए आ गया। क्या आ गया, n pi x upon two A आया। और फिर क्या आ जाएगा पर एक्स ऑपरेटर, बीच में क्या आएगा एक्स ऑपरेटर, फिर ये ऑपरेटर किसमें ऑपरेट होगा, इस साई एक्स में ऑपरेट होगा, और साई एक्स तो कितना है मेरे पास, ये इतना ही है, यानी one upon under root of A, और ये क्या आ जाएगा यहाँ पर cos n pi x upon कितना आ जाएगा, टू ए आ जाएगा, और ये क्या आ जाएगा डी एक्स। ना वन डायमेंशन में है तो सिर्फ क्या लिख दिया हमने, डी एक्स लिख दिया। अब लिमिट का खेल है, लिमिट यहाँ पर क्या होती है, ऑल स्पेस होती है। ऑल स्पेस कहने का मतलब क्या हुआ, minus infinity to plus infinity. अभी आप मत लिखना, लेकिन इन अवर केस हमारा जो पोटेंशियल है या फिर जो हमारा सिस्टम है वो इस पर्टिकुलर रीजन में है। किस रीजन में है, x equal to minus A से लेकर x equal to plus A के बीच में है, और यहाँ को वेव फंक्शन यानी इससे इधर को और इससे इधर को वेव फंक्शन कितना हो गया है, जीरो हो गया है। तो यानी अगर मैं यहाँ से x ग्रेटर देन ए में देखूंगा तो अपने आप ये इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्यों, क्योंकि यहाँ को x ग्रेटर देन ए पर वेव फंक्शन क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है। और यहाँ को देखूं मैं x less than minus A में देखूं तो वहां भी हमारा वेव फंक्शन क्या है, जीरो है। अगर वेव फंक्शन जीरो है यहाँ को इस x equal to minus A से, इसका मतलब इस पर्टिकुलर रीजन में इंटीग्रेशन अपने आप क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये जो लिमिट है मेरी माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी ना होकर किस में रिड्यूस हो जाएगी, माइनस ए से प्लस ए, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आपने मैथमेटिक्स में बहुत किए होंगे, ठीक है। तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, ये हो गया ना। अब सिर्फ क्या करना है, सॉल्व करना है इसको। उससे पहले एक और चीज, अब ये क्या है, एक्स ऑपरेटर है। देखो एक्स, एक्स ऑपरेटर क्या करता है, एक्स को इस पर मल्टीप्लाई कर देता है। हमने जब ऑपरेटर पढ़ रहे थे तो हमने पढ़ा था कि जो एक्स ऑपरेटर होता है, पोजीशन ऑपरेटर होता है, वो मल्टीप्लिकेटिव नेचर का होता है, यानी मल्टीप्लाई हो जाता है। तो ये क्या आ जाएगा मेरे पास यहाँ पर, expectation value of x is equal to integration from minus a to क्या आ जाएगा, प्लस ए आ जाएगा, ए से इंटू होगा, देखो दोनों कांस्टेंट है तो ये वन अपॉन ए हो जाएंगे। अब देखो ये, ये ऐसे ही रहा, this is cos n pi x over कितना आ गया, ये टू ए आ गया इंटू एक्स, और ये क्या आ जाएगा cos n pi x upon कितना आया, टू ए आ गया, और इंटू कितना आ गया, ये डी एक्स आ गया। देखो मल्टीप्लाई हो गया इस पर, ये एक्स क्या हो गया इस पर सीधे सीधे मल्टीप्लाई होगा। तो इसे थोड़ा और सॉल्व करो तो क्या आ जाएगा यहाँ से, expectation value of x is equal to minus a to plus a, क्या हो जाएगा वन अपॉन ए हो गया इधर पे, ये एक्स ऐसे इधर आ गया, और कॉस और कॉस मल्टीप्लाई हो क्या हो जाएंगे, cos square n pi x upon कितना आ गया, टू ए आ गया, और ये क्या आ गया, डी एक्स आ गया। ठीक है, अब इसे सॉल्व करना है, इंटीग्रेशन अब आपके हाथ में है, इस इंटीग्रेशन को क्या करना है, सॉल्व करना है। इसको सॉल्व करने के दो तरीके हो सकते हैं। एक तो क्या करो आप, कॉस स्क्वायर को किस में तोड़ दो, कॉस टू थीटा में तोड़ दो। कॉस टू थीटा में तोड़ने के बाद इसको फिर आईलेट लगा के इसको सॉल्व करो। लेकिन जिन्होंने क्लास ट्वेल्थ में बहुत सारी प्रैक्टिस कर रखी है, बहुत प्रैक्टिस कर रखी है, उनको इसको देखते ही एक फॉर्मूला क्लिक कर गया होगा। वो फॉर्मूला क्या है, जब भी लिमिट माइनस ए से प्लस ए होती है या माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी होती है तब ये फॉर्मूला लगता है। फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला कुछ इस तरीके से होता है हमारे पास कि अगर कुछ ऐसा हो कि integration minus infinity to plus infinity, sorry minus a to plus a f x d x, this is equal to two into minus a to sorry two into zero to a f x d x when f x when f x is even. जो एफ एक्स कैसा होगा, इवन फंक्शन होगा। ध्यान सुनना, ये पढ़ा है ना आपने, when f x is even function then this integration equal to this and this is equal to zero when f x is odd. जो एफ एक्स होगा कैसा फंक्शन होगा, ऑड फंक्शन होगा। ना इवन फंक्शन कहने का मतलब हुआ, इवन फंक्शन कहने का मतलब हुआ कि f minus x is equal to f x, तो इसे मैं क्या बोल दूंगा, इवन फंक्शन बोल दूंगा। और अगर ऐसा हो f minus x is equal to minus का एफ एक्स, इसे मैं क्या बोल दूंगा, ऑड फंक्शन बोल दूंगा। अब इधर इसको देखो, ये पूरा एफ एक्स है, यहां से लेकर यहां तक ये एफ एक्स है। अगर मैं यहां पर एक्स को माइनस एक्स से रिप्लेस करूं, क्या दोबारा से यही आ रहा है, क्या दोबारा से यही फंक्शन आ रहा है? answer है नहीं आ रहा है। देखो ये तो पॉजिटिव देगा हमेशा क्योंकि स्क्वायर है इसमें और cos minus x cos x ही होता है, लेकिन इसने गेम बिगाड़ दिया। ये क्या है, यहाँ पर x है, तो ये पूरा का पूरा जो फंक्शन है ये क्या हो जाएगा, x को माइनस एक्स करने पर पूरा नेगेटिव हो जाएगा। यानी ये कैसा फंक्शन है, ऑड फंक्शन है। ये जो पूरा फंक्शन है यहाँ पर ये ब्रैकेट के अंदर, ये कैसा फंक्शन है, ऑड फंक्शन है। अगर ये ऑड फंक्शन है तो ये पूरा इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स या पोजीशन की एक्सपेक्टेशन वैल्यू किसी पार्टिकल की इस पर्टिकुलर पोटेंशियल वेल में कितनी होती है, जीरो होती है, ठीक है। ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है। सीधे सीधे क्वेश्चन आता है कि expectation value in a symmetric infinite potential well कितनी होती है, तो आपका आंसर कितना होगा, जीरो होती है, ठीक है। क्लियर होगी बात, ओके। नाउ अब, अब बात करते हैं किसकी, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ दूसरा, ये पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा देखो, दूसरी बात करते हैं किसकी, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम की। बेटा लगा गया, ये रहा, तो लिखो अगला देखो एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम, ठीक है। आंसर सही आ रखा हमारा, ठीक है, सही, ओके। वेव फंक्शन सही लिखा ना हमने, सही है, देख लेना यार। देखो बी देखो, एक minute, k is equal to n pi by two a, सही है, ओके। अब देखो ये हो गया एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स कितनी आ गई, जीरो आ गई। दूसरा देखो question number B, B part क्या है यहाँ पर, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम निकालना है, ठीक है। क्या निकालना है, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम। दोबारा से वही फॉर्मूला लगा दो, यानी क्या हो जाएगा बताओ, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम यानी expectation value of P is equal to क्या हो जाएगा, integration psi star. Psi star कहने का मतलब ये है भी हमारा वेव फंक्शन, इसका स्टार, इसका स्टार ये खुद ही हो जाएगा क्योंकि ये रियल है, तो क्या हो जाएगा ये one by under root of a, और ये क्या आ जाएगा cos n pi x upon कितना आया, टू ए आया। अब यहाँ पर क्या आ जाएगा मोमेंटम ऑपरेटर यानी पी कैप आएगा, फिर क्या आएगा साई एक्स। एक बार मैं वो लिख लूँ, पहले डेफिनेशन लिख लेता हूँ, ठीक है, आप कंफ्यूज हो जाओगे नहीं तो पहले लिख लो डेफिनेशन। क्या आ जाएगा देखो यहाँ पर क्या आ जाएगा, दिस इज साई स्टार, और यहाँ पर क्या आएगा हमारा पी कैप आएगा, और यहाँ क्या आएगा साई आएगा, और यहाँ क्या आएगा डी एक्स आएगा। वन डायमेंशन की बात करें तो डी एक्स लिख दिया हमने, and this is equal to देखो साई स्टार, साई स्टार की जगह ये पूरा है, यानी इसी ये क्या है रियल है, तो रियल का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट वही होता है, ठीक है। तो one upon one upon under of a, और ये क्या हो जाएगा इधर से cos n pi x upon कितना आ गया टू ए आ गया। अब फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा मोमेंटम ऑपरेटर, और ये किसमें ऑपरेट होगा साई एक्स, साई पर, साई में ऑपरेट हुआ तो कितना आया one by under root of a, और ये क्या है मेरे पास cos n pi x upon कितना आया टू ए आ गया, और इंटू कितना हो गया डी एक्स हो गया, ठीक है ना। अब किसकी रिक्वायरमेंट है हमको यहाँ पर, इस मोमेंटम ऑपरेटर पी की रिक्वायरमेंट है। तो ऐसे momentum operator P cap equal to हमने पढ़ा है क्या होता है, माइनस का आयोटा एच कट, माइनस का आयोटा एच कट, माइनस होता है हाँ, iota h cut del by del x, माइनस का iota h cut del by del x. One dimensional momentum operator क्या होता है, ये चीज होता है, ये हमको पता है पहले से, ठीक है। ओके ना अब एक काम करो, इसको इसमें ऑपरेट करा दो, ठीक है, इसको उठा के इधर रख दो मोमेंटम ऑपरेटर की जगह। तो यहाँ से मेरे पास एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ पी कितना आ गया, ये, ये इससे, ये तो कांस्टेंट है तो ये वन अपॉन ए बाहर आ जाएगा, वन अपॉन ए बाहर ले लो, अंदर कितना आ गया देखो, ये आ गया मेरे पास cos n pi x upon कितना आया, टू ए आ गया। इसको इसमें ऑपरेट कराना है तो ये क्या है मेरे पास देखो, माइनस का आयोटा एच कट है और इंटू क्या आ जाएगा डेल बाई डेल एक्स, यानी पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ किसका, cos n pi x upon कितना आया, टू ए आ गया, और इंटू कितना हो गया ये डी एक्स हो गया, ठीक है। तो इसका डिफ्रेंशिएशन कर दो, और कॉस का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, माइनस साइन होता है, और ये माइनस का, माइनस का आयोटा एच कट और अपॉन ए, ये तो कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, और इंटीग्रेशन ये क्या बच गया। अब लिमिट का खेल, लिमिट अगेन कहाँ से कहाँ होगी, minus a to plus a, वो अज्यूम करके चलो, आप लिख लो, मैंने लिख रहा अभी, लिख चलो लिख लेते हैं, कहाँ से कहाँ हो जाएगी, minus a to plus a, minus a to plus a, यहाँ भी क्या हो जाएगी, minus a to plus a हो जाएगी। वैसे होती कहाँ से कहाँ है, एक्स में है तो माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी, लेकिन इधर से इधर को, इधर से इधर को हमारा सिस्टम है ही नहीं, तो लिमिट कहाँ रिड्यूस हो जाएगी, minus a to plus a reduce हो जाएगी। अब इसे देखो तो ये क्या हो जाएगा, ये तो पहला वाला टर्म ऐसे रहा, क्या cos n pi x upon कितना आ जाएगा, ये टू ए आ जाएगा। अब इसका डेरिवेटिव कर दो, ये क्या है मेरे पास कॉस है, और कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस साइन होता है, तो क्या आ जाएगा देखो यहाँ पर माइनस का sine n pi x upon कितना आ गया, ये टू ए हो गया। देखो साइन एक्स साइन थीटा क्या आपके साथ थीटा का होगा, यानी अंदर वाले का, एक्स के रिस्पेक्ट में करोगे तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा मेरे पास एन पाई अपॉन कितना आ गया टू ए हो गया, क्योंकि कांस्टेंट है, और एक्स का कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, और इंटू क्या आ जाएगा डी एक्स आ जाएगा। देखो ये माइनस है, ये भी माइनस है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा ये प्लस हो जाएगा, इस ये कांस्टेंट है इसको बाहर ले आओ तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना, ये हो जाएगा iota n h cut pi, ठीक है, iota n h cut pi upon कितना आ गया टू ए स्क्वायर आ गया, upon two a square integration from minus infinity to plus infinity, this is cos n pi x upon कितना आ गया ये टू ए आ गया, और ये क्या हो जाएगा मेरे पास यहाँ पर sine n pi x upon कितना आ गया ये टू ए आ गया, और इंटू कितना हो गया ये डी एक्स हो गया, ठीक है ना। अब अगेन आपको इसको इंटीग्रेशन करना है, इसका इंटीग्रेट करने के दो तरीके हैं, एक तो क्या कर दोगे आप, इसमें से किसी एक को टी मान लो, साइन एक्स को टी मान लो या कॉस एक्स को टी मान लो, फिर इंटीग्रेट कर दो। एक और तरीका है, अगर फॉर्मूला याद है, अगेन ये जो फंक्शन है यहाँ पर ये ऑड फंक्शन है, अगर आप इसको ध्यान से देखो या इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर दो, मैं एक काम करो यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई कर दो और दो से डिवाइड कर दो, यहाँ फोर हो जाएगा, ये दो से मल्टीप्लाई किया दो से डिवाइड कर दिया फोर हो गया, तो देखो क्या हो जाएगा ये iota n h cut pi divided by कितना आ गया ये फोर ए स्क्वायर आ गया, integration minus a to plus a, ये क्या है sine a into sine a cos b है, two sine a cos b है, तो इसका मतलब sorry two Sine theta cos theta, two sine theta cos theta equal to क्या होता है, कॉस टू थीटा के बराबर होता है। तो ये क्या, सॉरी साइन टू थीटा के बराबर होता है, तो साइन टू, तो टू हुआ तो कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा मेरे पास simple n pi x upon a into d x, ठीक है, ऐसा आया। ये यहाँ टू आता है, इस टू से ये वाला टू कट गया, ठीक है। अब ये साइन है और हम, हम सब जानते हैं साइन माइनस एक्स क्या होता है, sine minus x is equal to minus का साइन एक्स होता है। यानी ये जो फंक्शन है यहाँ पर, ये कैसा फंक्शन है, ऑड फंक्शन है। कैसा फंक्शन है, ऑड फंक्शन है। और ऑड फंक्शन में जब भी limit minus a to plus a होती है तो answer कितना आ जाता है, जीरो आ जाता है। तो यहाँ से एक चीज क्या पता चली हमको कि एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम भी कितनी होती है, जीरो होती है, ठीक है। इसका एक और नाम होता है कि एवरेज मोमेंटम कितना हो गया, जीरो हो गया। यहां से क्या पता चला कि जो एवरेज पोजीशन होगी वो क्या होगी, जीरो होगी। देखो इसको कैसे समझ सकते हैं हम, ऐसा समझो कि ये क्या है, मेरी पोटेंशियल वैल्यू है, ठीक है, और यहां पर x इक्वल टू क्या है, जीरो है। इस ये कहने का क्या मतलब हुआ कि एवरेज, एवरेज जो मेरे पास क्या है, पोजीशन है, या फिर हाँ एवरेज वैल्यू ऑफ पोजीशन बोल सकते हैं, या फिर एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ पोजीशन है, वो कितनी है, जीरो है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मेरे पास कोई एक पार्टिकल है तो उस पार्टिकल की फाइंड होने की प्रोबेबिलिटी अगर यहां कितनी है, जितनी यहां है उतनी ही यहां भी है, जितनी ही पॉजिटिव साइड में है, यहां से इधर को पॉजिटिव है, यहां, यहां से इधर को नेगेटिव, जितनी उसकी फाइंड होने की प्रोबेबिलिटी इधर है उतनी ही उसकी फाइंड होने की प्रोबेबिलिटी कहां है, इधर है, ठीक है, क्लियर हुई बात। तभी उसकी जो एक्सपेक्टेशन वैल्यू है, एवरेज वैल्यू है, वो कितनी आई, जीरो आई, ठीक है। मान लिया वो यहां से इधर को, यहां से दो मीटर पर है और फिर यहां से इधर को माइनस टू मीटर पर है, तो एवरेज कितना हो जाएगा, ऑब्वियसली बात है जीरो हो जाएगा। और दोनों ओर फाइंड होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, इक्वल है। तो ये, ये जो यहां पर रिजल्ट आया हमारा कि एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ पोजीशन क्या होगी, जीरो होगी। ये कहने का मतलब क्या हुआ कि जो पार्टिकल है मेरे पास मास एम का, इसकी इधर फाइंड होने की प्रोबेबिलिटी, यानी इस जीरो से इधर फाइंड होने की प्रोबेबिलिटी और इस जीरो से इधर फाइंड होने की प्रोबेबिलिटी दोनों क्या है, बराबर है। तभी यहाँ पर एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ पोजीशन कितना आया, जीरो आया ना। अब बात करते हैं किसकी, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम का जीरो होना। एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम का जीरो होने का क्या मतलब हुआ कि कुछ ऐसा अज्यूम करो कि हमारा पार्टिकल क्या कर रहा है, वाइब्रेशनल मोशन कर रहा है। कैसा मोशन कर रहा है, इसके अंदर वाइब्रेशन, यानी इधर उधर ऐसे आगे पीछे मोशन कर रहा है। ऐसे तो करेगा ना, क्योंकि इससे बाहर जा नहीं सकता, यहाँ को जा सकता है फिर इधर को जा सकता है। तो उसके मोमेंटम की, यानी जितनी वेलोसिटी इधर को है, जिस वेलोसिटी से इधर की ओर जा रहा है उसी वेलोसिटी से इधर की ओर भी आ रहे हैं, तो अपने आप ही उसका एवरेज मोमेंटम कितना हो गया, जीरो हो गया। बिकॉज मोमेंटम की डायरेक्शन, अगर वेलोसिटी की डायरेक्शन इधर को है और दूसरी इधर को है तो नेट मोमेंटम कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि नेट वेलोसिटी जीरो तो नेट मोमेंटम कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। यानी जितना वो इस डायरेक्शन में पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में मूवमेंट मोशन कर रहा है, उतना ही कहाँ कहाँ की ओर मोशन कर रहा है, नेगेटिव डायरेक्शन में मोशन कर रहा है, तभी उसका नेट मोमेंटम कितना होगा या एवरेज मोमेंटम कितना हो गया, जीरो हो गया। क्लियर होगी बात। तो ये, ये क्या हो गया इनका फिजिकल मतलब फिजिकली कैसे समझ सकते हैं हम, क्लियर हुई बात। तो यहाँ पर एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम जीरो आ गई और expectation <coughs> sorry expectation value of x भी कितनी आ गई, जीरो आ गई। इनको मैं उधर नोट कर लेता हूँ। तो यहाँ से क्या मिला मेरे को, expectation value of x equal to zero मिला और एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम भी क्या मिला मेरे को, जीरो मिला। ये आगे काम आने वाला है, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको नोट करके रख लो और आगे से याद करके भी रख लो कि अगर सिमेट्रिक पोटेंशियल वेल है तो उसमें ऐसा होगा ना। अब क्या है, सी देखो क्या है, expectation value of x square, इसे मिटा दूं, इसे मिटा देते हैं, ठीक है। सी देखो expectation value of x square, देखो भैया कैसे निकालोगे। अगला काम क्या है हमारा, ये निकालना कि expectation value of C part, ठीक है, part C, expectation value of x square क्या होगा, लगा दो डेफिनेशन क्या होगी, expectation value of x square is equal to क्या होता है, इंटीग्रेशन, और क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पास क्या, psi star x square psi into d x, और इन दिस पर्टिकुलर केस जो एक्स है वो प्लस इन ए से माइनस ए के बीच में है, तो ये लिमिट आ जाएगी ना। अब साई क्या था, अभी हमने डिस्कस किया था कि हम एन इक्वल टू ऑड के लिए देख रहे हैं, तो साई इक्वल टू क्या था, one upon under of a, और यहाँ क्या था cos n pi x upon two a था, और जो एन की वैल्यू थी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कितनी थी, one three five and so on थी, यानी ऑड इंटीजर थी। तो यहाँ पर ये रखो आप, वैल्यू पुट करो, तो expectation value of x square is equal to क्या आ गया, integration from minus infinity to plus infinity, इसका कॉम्प्लेक्स कंजुगेट खुद ही हो जाए क्योंकि ये पूरा रियल है, तो क्या आ जाएगा देखो यहाँ से one by under root of a cos n pi x upon कितना आ गया, ये टू ए आ गया, और इंटू ये एक्स स्क्वायर है तो फिर से ये एक्स है तो कैसा नेचर का होगा, ये मल्टीप्लिकेटिव नेचर का होगा, तो सीधे से एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई हो जाएगा यहाँ पर, तो एक्स स्क्वायर आया और साथ में ये चीज़ आया यानी साई आ गया तो पूरा, तो one upon under root of a, और ये क्या हो जाएगा cos n pi x upon कितना आ गया, टू ए आ गया, और इंटू कितना हो गया, डी एक्स हो गया। क्लियर होगी बात ना। अब क्या कर सकते हैं हम, ये दो मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो ये वन अपॉन ए तो बाहर आ गया, ये रूट है, रूट है, root under root a under root क्या, क्या हो जाएगा, वन अपॉन ए हो जाएगा, और integration from minus infinity to plus infinity, ये चीज़ क्या हुआ, एक्स स्क्वायर हो गया, ये इससे मल्टीप्लाई हुआ तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास cos square n pi x upon कितना आ गया, ये टू ए आ गया, और ये मल्टीप्लाई में कितना आ गया तेरे पे डी एक्स आ गया। अब इसे सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करोगे बताओ, या तो आईलेट लगा दो या फिर कुछ और करो, ठीक है। देखो अभी थोड़ी देर पहले एक फॉर्मूला हमने पढ़ा, कुछ ऐसा होता है कि Cos square theta is equal to क्या होता है, one plus cos two theta divided by two होता है। ये पढ़ा है हमने, cos square theta is equal to one plus cos two theta divided by two. इसे लगा दो यहाँ पर, तो क्या आ जाएगा देखो यहाँ से वन अपॉन ए आ जाएगा, और लिमिट, लिमिट गलत लिख दी मैंने, कहाँ से कहाँ होगी, minus a to plus a होगी, ठीक है। तो लिमिट कहाँ से कहाँ, minus a to plus a होगी, और ये क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर, इसकी वैल्यू, अब थीटा की जो क्या है ये पूरी वैल्यू है, ये उठा के उधर रख दो, तो ये आ जाएगा मेरे पास कितना, ये आ जाएगा मेरे पास one plus cos two theta, cos two theta, theta की जगह ये पूरी चीज़ है तो इस टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा ये एन पाई एक्स अपॉन कितना आ गया, ए आ गया, और डिवाइडेड बाई टू, और इंटू क्या हो जाएगा यहाँ पर ये डी एक्स हो जाएगा। ये टू इसके साथ आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा देखो वन अपॉन टू ए हो गया, one upon two a, this is limit from minus infinity to minus a to plus a, और क्या हो जाएगा देखो इधर पे x square into one plus cos n pi x upon a और इंटू कितना आ गया ये डी एक्स आ गया, ठीक है। अब इस एक्स स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये आ जाएगा मेरे पास कितना one upon two a integration from minus infinity to plus infinity, x square अंदर मल्टीप्लाई हुआ तो क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर वन के साथ मल्टीप्लाई हुआ, फिर क्या आ जाएगा ये x square into cos n pi x upon कितना आ गया ए आ गया, और इंटू क्या आ गया डी एक्स आ गया। अब इनका सेपरेटली इंटीग्रेशन कर सकते हैं, पहले इसका फिर इस पूरे का, तो ठीक है, तो उसके लिए मुझे इधर मिटाना पड़ेगा, इधर मिटा देते हैं। ओके देखो क्या चीज़ है ये, ये इतना आ गया ना, तो expectation value of x square का कैलकुलेशन चल रहा है हमारा, तो ये क्या आ गया देखो यहाँ से वन अपॉन टू ए आया, और integration from limit minus infinity to plus infinity x square d x इसका कर लिया, फिर प्लस प्लस आया, और ये तो दोनों के साथ है तो वन अपॉन टू ए आ जाएगा, one upon two a integration from minus a to plus a. अब ये वाला टर्म आ जाएगा, क्या है देखो ये, ये है मेरे पास x square and cos n pi x upon कितना आ गया ए आ गया, और इंटू कितना आ गया डी एक्स आ गया, ठीक है ना। सॉल्व करना है इसका तो बड़ा सिंपल है, तो क्या हो जाएगा देखो ये आ जाएगा मेरे पास this thing one upon two a x square का क्या होता है, या फिर अगेन ये क्या है इवन फंक्शन है, इवन फंक्शन है तो इसे मैं क्या लिख सकता हूँ two into zero to a x square into d x ये लिख सकता हूँ, ठीक है। वैसे भी कर सकते थे आप कि इसको एक्स क्यूब बाई थ्री लिखते फिर minus a plus a limit रखते, फिर माइनस फिर माइनस ए लिमिट रखते, वैसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कैसा इवन फंक्शन है, बिकॉज अगर यहाँ पर एक्स की जगह माइनस एक्स पुट करूंगा फिर अगेन वो क्या आएगा एक्स स्क्वायर ही आएगा, because it is even function, तो इसको ऐसे लिख सकता हूँ। फिर प्लस प्लस किया। अब ये भी देखो, ये भी कैसा फंक्शन है, एक इवन फंक्शन है, दिख रहा है आपको, साफ दिख रहा है, ये एक्स स्क्वायर है, इवन फंक्शन है, और ये कॉस एक्स है, ये भी इवन फंक्शन है। और जब इवन फंक्शन और इवन फंक्शन दोनों मल्टीप्लाई होते हैं तो जो रिजल्टेंट जो फंक्शन होता है वो भी कैसा होता है, इवन फंक्शन होता है। तो ये पूरा क्या हो जाएगा, इवन फंक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी कैसा फंक्शन है, इवन है, और ये पूरा यहाँ से यहाँ तक ये भी क्या है मेरा, इवन है, ठीक, दोनों इवन फंक्शन है। तो ये भी क्या हो जाएगा, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, वन अपॉन टू ए इंटू क्या आ जाएगा टू, और लिमिट जीरो टू ए आ जाएगा, और ये x square cos n pi x upon क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, और इंटू क्या हो गया, डी एक्स हो गया। देखो यहाँ इस टू से ये टू उड़ गया और ये भी इस टू से ये उड़ गया, तो ये आ गया मेरे पास कितना, वन अपॉन ए। अब इसको सॉल्व करो, ये क्या हो जाएगा मेरे पास, बंद क्यों हुआ, हाँ ये क्या हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा मेरे पास क्या, एक्स की पावर थ्री डिवाइडेड बाय थ्री, और लिमिट कहाँ से कहाँ आ जाएगी, जीरो टू ए आ जाएगी, ठीक है, बिकॉज एक्स की स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर क्या होता है, एक्स की पावर थ्री डिवाइडेड बाय थ्री, और फिर क्या हो जाएगा प्लस वन अपॉन ए आ जाएगा इधर। अब इधर देखो, इधर कैसे करोगे सॉल्व, दो तरीके हैं, एक तो किससे कर दो, आईलेट से कर दो, या फिर एक दूसरा वाला फॉर्मूला लगा दो, ठीक है। कैसे करोगे, आईलेट से करें या उससे करें, चलो पहले आईलेट से कर लेते हैं, ठीक है, आईलेट से कर लो। देखो आईलेट में क्या होता है, आई लेट, ठीक है, ये क्या होता है, इनवर्स लॉगरिथम, अर्थमेटिक, ट्रिग्नोमेट्रिक और एक्सपोनेंशियल। तो अर्थमेटिक पहले आता है तो ये फंक्शन फर्स्ट हो जाएगा, और ट्रिग्नोमेट्रिक ये क्या हो जाएगा, सेकंड फंक्शन हो जाएगा, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है बात। अभी वन अपॉन ए तो ये वाला आ गया। अब देखो दिस ब्रैकेट फर्स्ट फंक्शन ऐसे रहता है, ठीक है, याद है आपको, फर्स्ट फंक्शन जैसा है वैसे ही रहता है। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर ऐसे रहा, इसका क्या होगा, इंटीग्रेशन होगा। तो ये क्या है मेरे पास, ये है मेरे पास साइन, कॉस का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन हो जाता है, साइन एक्स हो जाता है। तो sine n pi x upon क्या आ जाएगा, ये ए आ जाएगा, और डिवाइड में क्या आ जाएगा, एन पाई बाई ए आ जाएगा, और लिमिट कहाँ से कहाँ हो जाएगी, जीरो टू ए हो जाएगी। लिमिट कहाँ से कहाँ हो जाएगी, जीरो टू ए हो जाएगी। फिर क्या आएगा, फिर माइनस साइन आता है, फिर माइनस साइन करेंगे तो क्या आ जाएगा, इंटीग्रेशन आ जाएगा, कहाँ से कहाँ तक, जीरो टू ए हो जाएगा, इंटीग्रेशन जीरो टू ए। फिर क्या आएगा, देखो अगर जीरो टू ए हुआ, हाँ, फिर क्या होता है, इसका डिफरेंशिएशन, तो क्या हो जाएगा, ये टू एक्स हो जाएगा इसका डिफरेंशिएशन, और इसका क्या होगा, इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, sine n pi x upon a, और नीचे डिवाइड में कितना आ जाएगा, ये एन पाई बाई ए आ जाएगा, और इंटू क्या हो गया, डी एक्स हो गया, ठीक है, इंटू क्या हो गया, डी एक्स।
ना। अब देखो, अब ध्यान से देखना, अब मैं जब यहाँ पर लिमिट पुट करूंगा, इस पहले इधर से लिख दूं तो ये वन अपॉन ए हुआ, और लिमिट पुट करो, ये क्या आ जाएगा देखो यहाँ पर ए की पावर थ्री डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, और जीरो पुट करने में जीरो आ जाएगा तो उसे मैं लिख नहीं रहा। और फिर देखो प्लस, और ये वाला ब्रैकेट बंद है, ठीक है, ये वाला ब्रैकेट ये बंद हो गया। देखो क्या आ गया यहाँ से वन अपॉन ए, ये बाहर है, ये ब्रैकेट के अंदर, ये जो टर्म है जीरो हो जाएगी। क्यों? अगर मैं यहाँ पर x को ए पुट करूं तो यहाँ ए स्क्वायर हो जाएगा और ये क्या आ जाएगा sine n pi a upon a, फिर इस ए से ये ए कैंसिल तो क्या आ जाएगा साइन एन पाई आ जाएगा, और यहाँ पर एन की वैल्यू क्या है टू थ्री फाइव ऐसे हैं कुछ, और साइन एन पाई हमेशा क्या होता है जीरो होता है, sine pi zero, sine two pi zero, sine three pi zero, sine four pi zero, यानी sine five pi zero, sine n pi में हमेशा क्या होता है जीरो होता है, और ये टर्म पूरा क्या इसको रखने पर जीरो हो गया, अब जीरो को तो जीरो हो जाएगा, तो ये टर्म पूरा क्या हो जाएगा मेरा जीरो आ जाएगा। तो ये कितना आंसर देगा हमारा जीरो आंसर देगा। तो बचेगा कौन सा वाला, ये वाला, लेकिन यहाँ माइनस साइन भी है तो माइनस, तो ये आया पहले, तो पहले क्या है ये a divided by n pi है, ठीक है। अब इसे हटा दो फिर ब्रैकेट को, मैं इसको छोटा ब्रैकेट लगा देते हैं, a divided by n pi, okay. देखो ये वाला आया, क्या आया ये माइनस का a divided by n pi, a divided by n pi, a ऊपर आ गया, ठीक है। नाउ इंटीग्रेशन दो भी है, कौन सा वाला दो, ये वाला दो, तो दो इधर लिख दूं मैं, ये दो इधर लिख दिया मैंने। इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा जीरो टू ए, और ये क्या हो जाएगा x sine n pi x upon कितना आ गया ए आ गया, और इंटू क्या हो गया डी एक्स हो गया। क्लियर बात हुई इतनी। अब देखो, अब अगेन यहाँ इधर का तो सॉल्व हो गया, अब अगेन यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा मेरे को, आईलेट लगाना पड़ेगा, तो अगेन आईलेट लगा दो, तो क्या हो जाएगा देखो यहाँ से मेरे पास, या फिर कुछ टर्म कैंसिल हो रहे हैं तो ये दो बार कैंसिल हो गया, स्क्वायर हो जाएगा और इससे ये उड़ गया, तो ये आ गया मेरे पास कितना ए स्क्वायर बाई थ्री आ गया, और फिर ये माइनस का two divided by n pi आ गया, और इंटीग्रेशन जीरो टू ए, और this is x sine n pi x upon कितना आया ए आया, और इंटू क्या आ गया डी एक्स। अगेन यहाँ पर आईलेट लगा दो, तो अगेन ये क्या है अर्थमेटिक और ये क्या है ट्रिग्नोमेट्रिक, तो ये first function and this is second function, ठीक है। तो कैसे करोगे, इधर का तो ऐसे ही रहेगा, ये क्या है मेरे पास a square divided by three minus का टू डिवाइडेड बाई क्या आ जाएगा एन पाई आ जाएगा, और integration this is okay sorry sorry. अब क्या होता है, ये ब्रैकेट है इधर पे, इस दोनों ओर से बाहर है, क्या होता है पहला फंक्शन ऐसे रहता है, ये कॉस ऐसे एक्स ऐसे रहा, इससे क्या क्या हो जाएगा साइन का क्या हो जाता है माइनस कॉस, तो माइनस का आया इधर पे साइन, और ये क्या हो जाएगा cos n pi x अपॉन ए, और डिवाइड में कितना आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा मेरे पास क्या, एन पाई बाई ए, और लिमिट, लिमिट कहाँ से कहाँ हो जाएगी, लिमिट हो जाएगी यहाँ पर अगेन जीरो टू ए हो जाएगी। फिर क्या साइन आएगा, नेगेटिव साइन आएगा, और इंटीग्रेशन क्या होता है, negative sign, integration limit zero to a, पहले वाले का क्या होगा डिफरेंशिएशन, और वन का डिफरेंशिएशन, एक्स का डिफरेंशिएशन एक बार करोगे तो कितना आएगा, वन आएगा, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, इंटू कॉस का साइन का फिर कॉस हो जाएगा, और माइनस कॉस है माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, और ये क्या आ जाएगा cos n pi x upon क्या आ गया, टू ए आ गया, और sorry upon a, two a नहीं है, अपॉन कितना है खाली ए है, और नीचे कितना बचेगा एन पाई बाई ए आ जाएगा, और इंटू क्या हो जाएगा ये डी एक्स हो जाएगा। क्लियर होगी बात, इतना क्लियर हुआ ना। अब देखो ये ब्रैकेट पूरा क्या है, क्लोज है, ये दोनों में कॉमन है, ठीक। तो देखो यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा, ए की power three divided by three minus का यह आया मेरे पास two divided by this is n pi. अब यहाँ लिमिट पुट करनी है, लिमिट पुट करो फिर पहले अपर लिमिट फिर लोअर लिमिट। अपर लिमिट क्या है, ए पुट करना है, ए पुट करोगे क्या हो जाएगा, देखो ये ए पहले से है, ठीक है, चलो ए पुट करो क्या हो जाएगा, माइनस का ए हो जाएगा, और ये कॉस एन पाई हो जाएगा, माइनस का a into cos n pi क्या आ जाएगा, कॉस ए पुट करोगे एक्स को ए आएगा, ए से ए उड़ जाएगा, तो यहाँ क्या आ जाएगा ये कॉस एन पाई आ जाएगा, और नीचे कितना आ गया ये एन पाई बाई ए आ गया, ठीक है। और जीरो पुट करोगे जीरो हो जाएगा, क्योंकि एक्स के जो जीरो पुट करोगे जीरो हो जाएगा, पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा, जीरो पुट करने में कोई फायदा है नहीं। फिर ये बचा, ये प्लस हो गया इधर पे। अब ये चीज़ देखो, ये चीज़ आई इधर से, ये क्या है मेरे पास, ये ऊपर आ जाएगा, ये हो जाएगा मेरे पास a divided by n pi हो जाएगा। अब कॉस का क्या होगा, इंटीग्रेशन होगा, कॉस का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, साइन हो जाएगा, तो ये आ जाएगा मेरे पास कितना, sine n pi x upon a, और डिवाइड में क्या आएगा, एन पाई बाई ए आएगा, तो इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, और this limit is zero to a हो जाएगी, and this bracket is closed, ठीक है ना। अगर मैं ध्यान से देखूं तो अगर लिमिट रखूंगा यहाँ पर मैं, जब मैं ए पुट करूंगा तो साइन एन पाई हो जाएगा, साइन एन पाई जीरो हो जाएगा, और जब जीरो पुट करूंगा तो साइन जीरो जीरो हो जाएगा, तो ये टर्म क्या हो जाएगा, जीरो हो गया, ये टर्म पूरा का पूरा कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब बचा क्या, तो सिर्फ इतना बचा, तो ये इससे क्या होने वाला है, अब मल्टीप्लाई होने वाला है। हाँ जी, क्या होने वाला है, मल्टीप्लाई होने वाला है। तो करो मल्टीप्लाई, फिर इसको आप कहाँ करूँ, इधर लिख दूँ, इसको मिटा दूँ, इसे मिटाता हूँ, ठीक है, ये, ये नोट हो गया होगा, इसे मिटाते हैं, फिर उसको अंदर मल्टीप्लाई, अरे ये फंक्शन फिर मिटा दिया। देखो क्या आ जाएगा इधर से मेरे पास, तो expectation <coughs> sorry <coughs> sorry expectation value of x square equal to कितना आ गया, ए की पावर थ्री, ए की पावर थ्री था ये, ए स्क्वायर था, क्या आया, a square divided by three और माइनस का कितना आया, ये माइनस है और ये माइनस है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो प्लस का कितना आ गया, ये ये आ जाएगा मेरे पास कितना, two divided by n pi बचा, और ये ऊपर आएगा तो ऊपर आएगा तो क्या आएगा ये a divided by n pi, और देखो a divided by n pi है और ये एक ए इधर भी है तो ए स्क्वायर हो जाएगा ये, और ये क्या आ जाएगा कॉस एन पाई आ जाएगा, क्या आ जाएगा कॉस एन पाई आ जाएगा, ठीक है, इतना ही बचा और बाकी तो जीरो हो गया। तो ये आ गई, ये क्या निकल गया मेरे पास, expectation value of x square निकल गया। देखो इसको थोड़ा और सॉल्व कर दूं मैं, इसे क्या लिखता हूं मैं, expectation value of x square equal to a square बाहर आ गया दोनों ओर से, इधर से क्या बच गया देखो वन बाई थ्री प्लस का this is two divided by और ये क्या है एन पाई का square and this is cos n pi, ठीक है, and here n equal to क्या है मेरे पास one three five and so on ऐसा है। अब जब cos n, cos n pi, जो कॉस एन पाई होता है वो क्या हो सकता है, आइदर प्लस वन और माइनस वन, ठीक है, और cos n pi equal to plus one होता है कब, व्हेन एन इज इवन, जब एन की वैल्यू क्या हो दो तीन दो चार छः ऐसे हो, यानी cos two pi cos four pi cos six pi, वहां पर क्या होता है प्लस वन होता है। अगर मैं किसकी बात करूं cos n pi equal to minus one की बात करूं तो वो कहां पर होगा, एन इक्वल टू ऑड पर होगा, जो कि ये हमारा केस है। तो यहाँ पर कॉस एन पाई की जो क्या आ जाएगा माइनस वन आ जाएगा, तो ये वैल्यू किसके बराबर होगी, this is equal to minus one, तो माइनस वन पुट कर दो यहाँ पर, माइनस वन क्यों हुआ ना, समझ में आया, इसलिए हुआ, ठीक है। तो expectation value of x square is equal to क्या आ जाएगा, a square into one by three minus कितना आ जाएगा two divided by n pi का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आ गया। एक बार चेक कर लेते हैं सही है या नहीं है। Expectation value of x square, जब भाई expectation value of x square देखो क्या आ रखी है, a square into one by three minus का two divided by n square pi square, बिल्कुल सही है भाई, ठीक है। तो ये क्या है हमारे पास, expectation value of x square है, इसको थोड़ा सा उसने ऐसे लिख दिया है, ये आ गया है a square into one by three minus का two divided by n square into pi square, ठीक है, क्या आ गया n square into pi square, this is expectation value of x square. तो इसको मैं कहाँ लिख देता हूँ, उधर लिख दूँ अपने क्या बोलते हैं उसको मैं, वो खाने में अलग से, ठीक है, सेपरेटली, क्योंकि अभी काम आने वाला है ना, आगे वाले क्वेश्चन में काम आएगा। तो expectation value of x square ये हो गया हमारा, इसे मिटा देते हैं आप। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, expectation value of P square. क्या करना है हमको, expectation value of P square क्या करना है, फाइंड करना है। तो इसको पकड़ो यहाँ से, इधर लिखो, तो यहाँ से मेरे पास expectation value of x square is equal to कितना आया, a square into one by three minus का कितना आया, two divided by n square pi square, ये आ गया, ठीक है, ओके। तो अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपको न्यूमेरिकल पावर अच्छे, सॉरी इंटीग्रेशन अच्छे नहीं है तो Quantum mechanics में आप फिर नहीं चल सकते आगे को, ठीक है। तो इंटीग्रेशन आपके क्या होने चाहिए, एकदम तगड़े होने चाहिए। तगड़े क्या होने चाहिए, मतलब इलेवंथ ट्वेल्थ में आपने इंटीग्रेशन पढ़ा हुआ होना चाहिए, बस सिंपल सी बात है। नहीं पढ़ा तो सेवन एक्सरसाइज है उधर देख लो, सेवन्थ है ना, ठीक है, पता नहीं मैं भूल गया। ओके, अब क्या है क्वेश्चन नंबर डी देखो, क्वेश्चन नंबर डी क्या है, expectation value of P square find करना है। तो करो फाइंड, क्या करना पड़ेगा, बस हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन सॉल्व करने हैं, answer आ जाएगा। और हमें क्या पता होना चाहिए, जो एक्सपेक्टेशन सॉरी पी स्क्वायर के करस्पॉन्डिंग जो ऑपरेटर होगा वो क्या होगा। देखो क्वेश्चन नंबर, इसे मिटा दूं, अगला क्वेश्चन नंबर डी देखो क्या करना है, expectation value of P square क्या होगी हमें फाइंड करना है। अगेन जो वेव फंक्शन है हमारा साई इक्वल टू क्या है मेरे पास, one by under root of a cos n pi x upon two a, और यहाँ पर एन की वैल्यू क्या है, ऑड है, और n not equal to zero है, ये पता है एन क्या है मेरा ऑड है, यानी वन थ्री फाइव सेवन ऐसे करके है। अब फ्रॉम डेफिनेशन जो expectation value of P square हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, दिस इज इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन और इन अवर केस लिमिट कहाँ से कहाँ है, minus a to plus a है, वो तो बहुत बार हो गया है, क्यों हुआ है करके, minus a to plus a है, और यहाँ क्या आता है साई स्टार, और ये क्या आ जाएगा पी स्क्वायर ऑपरेटर आ जाएगा, और यहाँ क्या आ जाएगा साई आ जाएगा, और यहाँ क्या आ जाएगा डी एक्स आ जाएगा। नाउ अब साई स्टार साई तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं। अब बात किसकी है, इस ये पी स्क्वायर क्या होगा हमारा, देखो पी स्क्वायर पता होने से पहले हमको पी पता होना चाहिए, यानी <clears throat> मोमेंटम करस्पॉन्डिंग ऑपरेटर पता होना चाहिए। वो क्या होता है, वो होता है मेरे पास माइनस का iota h cut del by del x होता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं पी स्क्वायर निकालूंगा तो पी स्क्वायर इक्वल टू यानी इस पूरे का स्क्वायर, देखो वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस सॉरी माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। यहाँ क्या बचेगा iota square into h cut square, और ये क्या हो जाएगा del square divided by del x square, ऐसा हो जाएगा। अब आयोटा का स्क्वायर अगेन क्या होता है, माइनस वन होता है, <clears throat> तो expectation value of P square equal to क्या आ जाएगा, माइनस का h cut square del square divided by del x square. तो ये क्या निकल गया मेरा, ये ऑपरेटर निकल गया पी स्क्वायर के करस्पॉन्डिंग ऑपरेटर क्या होगा, ये होगा। तो क्या करना है अब आपको, इसे नोट कर लो, एक ब्रैकेट में नोट कर लो, मुझे मिटाना पड़ेगा ये, मैं यहाँ तक मिटा देता हूँ, ठीक है। <clears throat> ओके, तो देखो <clears throat> तो यहाँ से मेरे पास expectation value of P equal to क्या आ जाएगा, minus A two plus A psi star, psi star है इस पूरे का स्टार, इसका स्टार रियल है तो रियल का स्टार वही रहता है, तो क्या आ जाएगा देखो यहाँ पर one upon under root of A और ये क्या हो जाएगा cos n pi x upon क्या आ जाएगा टू ए आ जाएगा। अब फिर क्या ऑपरेटर रखना है, ये ऑपरेटर क्या है देखो यहाँ पर माइनस का एच कट स्क्वायर और ये क्या हो जाएगा del square divided by del x square और फिर किसमें ऑपरेटर होगा, साइन में ऑपरेटर होगा, तो ये क्या हो जाएगा देखो one by under root of A, फिर ये क्या हो जाएगा देखो sine n sorry cos n pi x upon क्या आ गया टू ए आ गया और इंटू क्या हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा। क्लियर होगी बात ना। अब यहाँ पर आप इसको, इसको सॉल्व करना है, इसको आप यहीं पर भी सॉल्व कर सकते हो, अलग से भी सॉल्व कर सकते हो, बताओ कैसे करें। इसे मिटा दो, ठीक है, ये कहाँ से आया पता चल गया ना, इसे मिटा दें। आप, आप, आप मत मिटाना, आप ऐसे लिख देना ब्रैकेट में सिंस we know करके, लेकिन मुझे मिटाना पड़ेगा, <coughs> सॉरी <coughs> सॉरी। अब देखो अब क्या करना है, डिफ्रेंशिएशन करना है दो बार। एच का स्क्वायर इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, देखो माइनस एच का स्क्वायर, माइनस का एच का स्क्वायर इंटीग्रेशन से बाहर आ गया, डिवाइड में ये under root of A, under root of A दोनों मिलकर क्या बना देंगे, ए बना देंगे, ये भी कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन से बाहर आ गया, ठीक है। अब देखो इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ, minus infinity plus infinity limit हो जाएगी इसकी, ये तो ऐसे ही रहा इधर वाला, ये क्या है देखो cos n h cut, sorry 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 क्या है n pi x divided by क्या है टू ए है। अब देखो एक बार डिफ्रेंशिएट, डिफ्रेंशिएट करो पहले, del y by del x ऐसे रहो, sorry del y del x ऐसे रखो, एक बार डिफ्रेंशिएशन करो, एक बार क्या है ये कॉस है और कॉस का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है माइनस साइन होता है, तो क्या आ जाएगा देखो माइनस का sine n pi x upon क्या आ जाएगा टू ए हो जाएगा, और फिर ये अंदर वाले का होगा तो उसका क्या हो जाएगा n pi by two A आ जाएगा, ठीक है, और इंटू क्या हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा। क्लियर होगी बात। <clears throat> अब इसका एक बार और इंटीग्रेशन होगा तो देखो ये माइनस साइन इधर ले आओ तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये माइनस और ये माइनस कट जाएंगे, प्लस हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा देखो this is h cut square divided by कितना आया ए आया, limit minus infinity to sorry minus A to plus A हुआ, ये ऐसे रहा, देखो क्या है ये cos n pi x upon कितना है टू ए है। करो इसका डिफरेंस, साइन का डिफरेंशिएशन क्या होता है कॉस होता है, तो क्या आ जाएगा देखो यहाँ पर ये आ जाएगा मेरे पास cos n pi x upon कितना आया टू ए हो गया। फिर अंदर वाले का डिफरेंशिएशन होगा उसका क्या आ जाएगा n pi by two A आएगा, और n pi by two एक पहले से है इधर, तो क्या आ जाएगा ये n pi by two A का स्क्वायर हो जाएगा और इंटू क्या हो जाएगा <clears throat> डी एक्स हो जाएगा। इसको बाहर ले आओ तो ये हो जाएगा मेरे पास क्या H cut square divided by A और इनटू ये हो जाएगा मेरे पास n pi divided by two A का whole square integration from minus a to plus a cos cos, ठीक है, कॉस स्क्वायर हो जाएगा ये, तो ये क्या आ जाएगा cos square n pi x upon क्या आ गया टू ए आ गया और इंटू क्या हो जाएगा ये डी एक्स हो जाएगा, इंटू क्या हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा ना। अगेन ये कैसा फंक्शन है, इवन फंक्शन है, cos square n pi x एक ऐसा फंक्शन है, इवन फंक्शन है, तो अगेन इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ऐसा लिख, लिख सकता हूँ, देखो लिख सकता हूँ ना ऐसा, हाँ लिख सकता हूँ। देखो ये क्या हो जाएगा मेरे पास h cut square divided by A और ये आ गया मेरे पास क्या n pi by two A आ गया और यहाँ क्या आ जाएगा स्क्वायर हो जाएगा और इंटू टू, ये इवन है, this is even function of x है, तो this is zero to a, zero to a, फिर ये फंक्शन आ जाएगा क्या है देखो ये cos square n pi x upon कितना आ गया टू ए हो गया और इंटू क्या हो गया डी एक्स हो गया। क्लियर। <clears throat> अब क्या लगा दो, फॉर्मूला लगा दो यहाँ पर, फॉर्मूला क्या हो जाएगा देखो, तो यहाँ से मेरे पास expectation value of P square, expectation value of P square is equal to ये आया मेरे पास क्या h cut square divided by क्या आ गया ए आ गया, फिर ये क्या हो जाएगा मेरे पास देखो this is n pi divided by two A का होल स्क्वायर और इंटू कितना आया टू आया। फॉर्मूला लगा दो, फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है हमारे पास cos square theta, cos square theta is equal to one plus cos two theta divided by two होता है, ठीक, ये तो याद हो गया होगा, तो इसको उठा के तो रख दो। थीटा की जगह कितना है यहाँ पर n pi x upon two A है, तो this thing integration from limit zero to A और इसकी जगह क्या आ जाएगा देखो one plus cos theta, theta की जगह टू थीटा रखना है तो टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पास कितना n pi x upon A और डिवाइड में कितना हो जाएगा ये डिवाइड में आ जाएगा टू और इंटू कितना हो जाएगा डी एक्स। देखो इस टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, सही कर रहा हूँ मैं, ठीक है, चलो देख लेंगे, आंसर मैच नहीं करोगे गलत होगा, फिलहाल तो सही लग रहा है मेरे को। तो ये टू से टू कैंसिल हुआ, ऐसा कुछ आ गया, अब तो फटाफट हो जाएगा देखो, चलो देखो क्या हो जाएगा यहाँ से, this is expectation value of P square is equal to h cut square upon A cos था कॉस का फिर साइन है, ठीक है, चलो देख लेंगे गलत होगा तो n pi divided by two A का स्क्वायर अब देखो यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ मैं इसको, इसको लिख सकता हूँ zero to a into one plus cos n pi x upon a into d x, ऐसा लिख सकता हूँ। <clears throat> This is equal to this is h cut square upon a आ जाएगा और इंटू क्या आ गया देखो n pi upon two a और इस पूरे का स्क्वायर। देखो इसे क्या लिखता हूँ मैं, इसे लिख सकता हूँ zero to a one into d x, फिर प्लस क्या आ जाएगा ये जीरो टू ए और ये हो जाएगा मेरे पास क्या cos n pi x upon a into d x, ऐसा हो गया। एंड दिस ब्रैकेट क्लोज्ड। <clears throat> ये बाहर, ये तो बाहर है दोनों से, तभी ब्रैकेट के बाहर आ गया। देखो क्या आ जाएगा h cut square upon a, this is n pi divided by two a का स्क्वायर वन, वन का डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन क्या होगा एक्स होगा, तो एक्स आ गया और लिमिट कहाँ से कहाँ जीरो टू ए आ जाएगी और फिर प्लस क्या हो जाएगा और ये क्या साइन हो जाएगा ये, this is sine n pi x upon a और डिवाइड में कितना आ जाएगा एन पाई बाई ए आ जाएगा और लिमिट कहाँ से कहाँ आ जाएगी जीरो टू ए आ जाएगी, दिस ब्रैकेट इज क्लोज्ड। ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान से देखो, अगर ए की जगह जीरो पुट करो, सॉरी एक्स की जगह ए पुट करोगे, ए से ए कैंसिल तो एन पाई बचेगा, साइन एन पाई जीरो हो जाएगा और एक्स को जीरो पुट करोगे तो साइन जीरो जीरो हो जाएगा, तो ये टर्म पूरा पूरा क्या हो गया जीरो हो गया। ठीक है, तो यहाँ से मेरे पास this is h cut square divided by a और ये क्या आ गया मेरे पास n pi by two a का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर ए पुट किया तो क्या कितना बचा, सिर्फ मेरे पास ए बचा, तो इस ए से ये ए क्या हो जाएगा मेरा कैंसिल हो जाएगा। तो देखो यहाँ से expectation value of P square is equal to कितना आया h cut square n square pi square upon कितना आया टू ए आया। ठीक है, क्लियर होगी बात, ओके, ये निकल के आ गया। नाउ अब ये सही है या गलत है कहे चेक करोगे, देखो एक तरीका है चेक करने का। हमने एक चीज़ पढ़ी थी कि एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एनर्जी या फिर आइगन वैल्यू ऑफ एनर्जी क्या पढ़ी थी हमने, आपको याद है। अगर मेरे पास वेव फंक्शन ये है या फिर स्क्वायर वेल पोटेंशियल है तो उसके लिए आइगन वैल्यू ऑफ ई क्या पढ़ी थी, कुछ ऐसा पढ़ा था n square pi square h cut square divided by eight m a square, eight m a square, ये ए स्क्वायर होगा, ठीक है, और ये फोर होगा, क्या कर रहा हूँ मैं भी, ठीक है, एट एम ए स्क्वायर ऐसा पढ़ा था। और हम जानते हैं जो ई इक्वल टू होता है वो क्या होता है, P square by two m होता है। तो यहाँ से पी स्क्वायर इक्वल टू कितना आया, टू ई एम आ गया, टू ई एम आ गया। तो ई की जगह ये पुट कर दो, तो यहाँ से मेरे पास P square equal to two m into E, E की जगह ये पूरी चीज़ है, क्या मेरे पास देखो n square pi square h cut square divided by eight m a square. देखो इससे ये कट गया कितने बार ये, तो यहाँ से मेरे पास P square is equal to क्या आ गया n square pi square h cut square divided by four A square. तो यहाँ पी स्क्वायर कितना आ गया, इतना आ गया, वही इसको सॉल्व करके आ रहा है, ठीक है। ये इतने में भी सॉल्व हो सकता था, ठीक है। आप अगर कोई एग्जाम दे रहे हो तो वहां पर अगर बोले कि expectation value of P square find करो तो आपको ऐसे फाइंड करना है, इतना लंबा चौड़ा इंटीग्रेशन करने की कोई जरूरत नहीं है। तो इसको और, और करके लिख दो, हम ऐसे भी क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। और दोनों ओर से answer क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, तो हमारा answer क्या है, बिल्कुल सही है। तो अब मैच करने की जरूरत है किताब के answer से, ठीक है। अगर आपको शंका है तो एक बार मैं क्या कर लेता हूँ, चेक कर लेता हूँ, ठीक है। देखो क्या है, देखो N square pi square h cut square, N square pi square h cut square divided by four A square. Good, बिल्कुल सही है, कोई गलती नहीं है। तो ये क्या निकल गया मेरा, expectation value of P square निकल गया। तो क्या किया मैंने, सबसे पहले एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स निकाला, फिर एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ पी निकाला, फिर क्या निकाला, expectation value of X square, फिर expectation value of P square. Now अब बढ़ते हैं कहाँ, अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या होगा, इसी क्वेश्चन से रिलेटेड होगा, ठीक है। आपको ये वैल्यू याद रखनी है। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, मैं अगला क्वेश्चन निकाल लेता हूं। अब इसको नोट कर लो, इधर पे, इधर पे ब्रैकेट पे देखो क्या है मेरे पास यहाँ पर, expectation value of P square कितनी निकाल रखी है हमने, ये निकाल रखी है N square pi square h cut square divided by four A square, ठीक है, divided by four A square, ठीक है। बाकी मिटा दूं, बाकी मिटा देते हैं, बाकी मिटाते हैं। और अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। इस क्वेश्चन में एक्चुअल में कितने क्वेश्चन थे, चार क्वेश्चन हो गए, एक ही क्वेश्चन नहीं हुआ है, खाली दिखने को एक क्वेश्चन लग रहा है। क्वेश्चन कितने हो गए हैं, चार हो गए। अगला देखो, पांचवा क्वेश्चन देखो आप, ठीक है। तो एक ही क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन हो गए, चार क्वेश्चन हो गए। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है, show that, show that the uncertainty relation del x del p greater than equal to h cut by two it satisfy in case of particle in one dimensional box. देखो क्वेश्चन कुछ ऐसे है, क्वेश्चन है हमारे पास, show that, show that the uncertainty relation, the uncertainty relation, the uncertainty relation del x del p greater than equal to h cut by 2 is satisfy, is satisfied in case of one dimensional box, one dimensional box, ठीक है। जो वन डायमेंशनल बॉक्स होता है उस केस में ये रिलेशन होल्ड करता है, यानी uncertainty in momentum and uncertainty in position का प्रोडक्ट इसके बराबर होता है। ऐसा हमें क्या करना है, प्रूफ करना है, ठीक है। ओके, चलो देखो कैसे करेंगे। answer ये चाहिए हमको, डेल एक्स डेल पी चाहिए, दोनों का प्रोडक्ट निकालेंगे, वो इसके ये ऐसा आना चाहिए, रिलेशन ऐसा होना चाहिए कुछ, ठीक है। अब देखो लेट्स डू इट, उससे पहले एक इंपॉर्टेंट नोट, नोट क्या है, uncertainty in, uncertainty in any quantity A. अगर मेरे पास कोई भी क्वांटिटी ए है उसमें जो अनसर्टेनिटी होती है डेल ए, उसको हम ऐसे डिफाइन करते हैं, कैसे, under root of average value of A square minus expectation value of A का स्क्वायर, ठीक है, इस तरीके से। अगर मेरे को ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट I am P, ठीक है, ये आपको याद ही रखनी पड़ेगी, ठीक है। इसको ड्राइव भी कर सकते हैं हम, लेकिन अभी नहीं क्योंकि क्वांटम पढ़ रहे हैं हम, वो स्टेट में, स्टेट में करेंगे हम उसको, ठीक। तो डेल ए यानी क्या, uncertainty in A is defined like this, इस तरीके से डिफाइन करते हैं। इसको मैं भी लिख सकता हूँ कि अनसर्टेनिटी इन ए का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, expectation value of A square minus expectation value of A का स्क्वायर, यह आ गया, ठीक है। अब देखो, अब इधर देखो, मुझे क्या चाहिए, अनसर्टेनिटी इन पोजीशन चाहिए। वी नीड, वी नीड, हमें क्या चाहिए बताओ, अनसर्टेनिटी इन पोजीशन। तो अनसर्टेनिटी इन पोजीशन क्या हो जाएगी, under root of expectation value of X square minus expectation value of X का स्क्वायर, ठीक है। ये दोनों चीजें अलग अलग हैं, हाँ, दे बोथ आर डिफरेंट, ये दोनों चीजें क्या हैं, अलग हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये अगर आप वैसे बात करोगे तो दोनों सेम है, सिंपल मैथमेटिक्स क्लासिकल मैकेनिज्म में ये दोनों सेम होते हैं, लेकिन in quantum mechanics they both are different. ये क्या है, expectation value of X square है, और ये क्या है, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स है, ठीक है, clear. Expectation value of X का स्क्वायर है ना। अब हमने ये दोनों फाइंड कर रखे हैं, वो देखो उधर है हमारे पास, तो रख दो यहाँ पर। तो del F del of X is equal to क्या आ जाएगा, this is under root of expectation value of X square, ये रखा है मेरे पास, क्या है ये, A square into one by three minus का टू डिवाइडेड बाई कितना है ये, एन स्क्वायर पाई स्क्वायर, ऐसा है, minus expectation value of X यानी जीरो का स्क्वायर हो जाएगा, जीरो का स्क्वायर। तो ये आ गया मेरे पास क्या, del X is equal to under root of ये क्या हो जाएगा, A square into one by three minus का two divided by N square pi square. सही लिखा, बिल्कुल सही लिख दिया भैया। अब ये तो क्या हुआ, एनथ क्वांटम स्टेट के लिए हुआ या फिर एनथ स्टेट के लिए हुआ। तो for example let us take for ground state, किसके लिए देख लो, फॉर ग्राउंड स्टेट का। तो फॉर ग्राउंड स्टेट हमने पढ़ा हुआ है एन इक्वल टू कितना होता है, वन होता है। In infinite well potential for ground state N equal to one. तो यहाँ से मेरे पास del X is equal to क्या आ जाएगा, अंडर रूट ऑफ <clears throat> क्या आ गया, देखो ये, ये आ गया मेरे पास ए स्क्वायर इंटू ये आया मेरे पास क्या, वन बाई थ्री माइनस का टू डिवाइडेड बाई क्या आ गया, पाई स्क्वायर, क्योंकि एन की जगह वन पुट कर दिया तो ये टू डिवाइडेड बाई क्या आ गया, पाई स्क्वायर आ गया, ठीक है।
वन। ओके, तो ये क्या निकल गया मेरा यहाँ पर डेल एक्स। से इट इज क्वेश्चन नंबर कुछ बोल दो, वन बोल दो, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए, डेल पी चाहिए, तो डेल पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखो अगेन अंडर रूट ऑफ ये आ जाएगा मेरे पास क्या, expectation value of P square minus expectation value of P का स्क्वायर, ठीक है। तो अभी दोनों में पता है कितना हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा मेरे पास अंडर रूट ऑफ इसका स्क्वायर, ये तो जीरो होती है, ये चीज क्या होती है, जीरो होती है, ये चीज जीरो होती है। एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ पी कितना है, जीरो है, उधर देखो एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ पी कितना है, जीरो है, तो ये चीज जीरो हो गया। तो बचा क्या मेरे पास, ये बचा, और ये वैल्यू उधर दे रखी है, ये वैल्यू क्या है देखो N square pi square h cut square divided by कितना है ये फोर ए स्क्वायर है, ठीक है। ये सब बाहर आ जाएगा इधर से, तो क्या हो जाएगा ये, और एन की जगह वन पुट कर दो फॉर ग्राउंड स्टेट, एन की जगह वन पुट करोगे तो ये क्या हो जाएगा, pi h cut divided by two A हो जाएगा, और ये किसके लिए हुआ, for n equal to one के लिए हुआ। अब देखो फिर ये ऐसा कुछ यहाँ बनता हुआ दिख रहा है नहीं मेरे को, ऐसा क्यों हो रहा होगा, तब देखते हैं फिर मल्टीप्लाई करो दोनों को, क्या कर दो, del x into del P कर दो, तो del x into del P दोनों का मल्टी, ये, ये तो चाहिए हमको, ऐसा कुछ आना चाहिए उसने। डेल एक्स की वैल्यू क्या है, ऐसी कुछ है अंडर रूट में एक्स स्क्वायर की एक्सपेक्टेशन वैल्यू ये होती है फॉर एन इक्वल टू वन, ऐसा कुछ हो जाएगा, ठीक है। चलो करते हैं, कुछ ना कुछ तो होगा। तो यहाँ से क्या आ गया मेरे पास, अंडर रूट ऑफ ये आया मेरे पास क्या, A square into one by three, फिर क्या आ जाएगा माइनस का two divided by pi square हुआ, और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा किससे, into this thing, this is pi h cut upon क्या हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। नाउ अब इसको सॉल्व करना है। देखो ये ए स्क्वायर है, ये चीज़ क्या है, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर से ये ये, ये बाहर आके क्या हो जाएगा, कट जाएगा ये, del x into del P is equal to A, और अंडर में क्या बच गया देखो, this is one by three minus का two divided by pi square और into this is pi h cut upon क्या आ गया, टू ए आ गया। इस टू, इस पाई से ये पाई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, इस पाई से ये पाई क्या हो गया, कैंसिल हो गया। <clears throat> तो del x into del P is equal to कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। देखो ये हो जाएगा मेरे पास क्या, अंडर रूट ऑफ ये पाई स्क्वायर माइनस का टू डिवाइड बाई कितना आया, थ्री पाई स्क्वायर आ गया, और into pi h cut divide में कितना आया, टू आ गया, ठीक है, पाई एच कट डिवाइड में कितना आया, टू आया। <clears throat> देखो ये क्या हो जाएगा इधर से, del x into del p is equal to, ये पाई बाहर आ गया, वन अपॉइंट पाई बाहर आ गया अंडर रूट से, और अंदर कितना बच गया देखो, pi square minus two divided by three और into pi h cut divide में कितना आया, टू आया, पाई एच कट डिवाइड में कितना आया, टू आ गया। देखो इस पाई से ये पाई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, इस पाई से ये पाई कैंसिल हो गया, ये बचा del x into del p is equal to कितना आया, ये पूरी चीज़, ये क्या है मेरे पास देखो, this is pi square minus two divide में कितना आया, थ्री आ गया, and this is h cut by कितना आया, टू आ गया, ऐसा कुछ आया। <clears throat> देखो थोड़ा बहुत आ गया। अब इसकी चिंता करते हैं, ये जो ब्रैकेट में लिखा हुआ है, देखो इसने क्या मान लिया होगा, उसको वन के बराबर मान लिया होगा। एक बार कैलकुलेटर उठाओ, इसको सॉल्व करो, देखे मैं भी करूँ सॉल्व, एक बार मैं कर लेता हूँ यार, अब मैं कैसे करूँ फिर, मोबाइल से तो वीडियो बन रही है, मैं कंप्यूटर पर सॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है, इस, इसको, इस पर्टिकुलर चीज़ को, यानी pi square minus two upon three और अंडर रूट में, ठीक है, मैं सॉल्व करके स्टार्ट करता हूँ इसको। ओके, कहाँ गया calculator, one point eight one divided by, क्या गलत कर दिया मैंने, ओके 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 ओके, एक चीज़ और गलत रखा है, ये क्या आएगा, सिक्स आएगा, ठीक है, और यहाँ भी क्या आएगा, सिक्स आएगा, ठीक है, और यहाँ क्या आएगा, अगेन सिक्स आएगा। अब सॉल्व करो, अब करो एक बार, कितना है ये, three point one four into three point one four equal to this minus six this divided by three equal to this, and इसका root under root one point one three कितना आ गया है, one point one three divided by two point, हाँ कितना आ गया। इसे सॉल्व करोगे इस पूरी चीज़ को, इसको और इसको, तो अगर ये del x into del p निकालोगे तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास, ये आ रहा है हमारा point five six five into h cut, ठीक है। तो ये लगभग इक्वल टू किसका हुआ, del x into del p approx equal to point five h cut हुआ, और पॉइंट फाइव का मतलब क्या हुआ, वन बाई टू हुआ, तो del x into del p is approx equal to कितना आया, one by two of h cut आ गया। यही क्या करना था हमको, प्रूव करना था ना कि ये अनसर्टेनिटी रिलेशन को क्या करता है, होल्ड करता है। तो answer है हाँ, ये अनसर्टेनिटी रिलेशन को क्या कर रहा है, होल्ड कर रहा है। क्लियर होगी बात, ठीक है। अगले क्वेश्चन में पढ़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इसे मिटाऊं मैं, ओके, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, अगला क्वेश्चन बोला कैलकुलेट द लेवल एनर्जी। चलो एक काम करते हैं, अगला क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है calculate the three lowest energy level for electron inside a one dimensional infinite potential well of width two angstrom, also determine the corresponding normalised wave function given mass of electron. ऐसे दे रखा है, कुछ डेटा दे रखा है, तो उसको कल, अगले वाले लेक्चर, लेक्चर में करेंगे, बना मैं आज ही दूंगा पर करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो आई होप आपको आज के लेक्चर समझ में आए होंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तो थैंक यू, धन्यवाद।